नमस्ते, मैं reiki master teacher, angel healer and numerologist Soma Pathak आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे स्पिरिचुअल चैनल Ar Jos Soul में। मैं आज आप लोगों को जो बताना चाहती हूँ, आप लोगों को एक्चुअली आपके परिवार को कैसे स्वस्थ रखना है, सुखी रखना है, समृद्धशाली रखना है, इसके लिए एक उपाय बताने जा रही हूँ। ये बहुत ही सहज उपाय है, बहुत इजीली आप कर सकते हो, क्योंकि आपको खाना तो घर में बनाना ही है। जब भी आप खाना बना रहे हो, अगर खाना बनाते समय आप खुद को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव रख सको, खुशी खुशी खाना बना सको, तो इट्स बेस्ट ऑप्शन। पर हमारे दैनंदिन जीवन में, रोज़मर्रा के जीवन में कोई ना कोई टेंशन, कोई ना कोई प्रॉब्लम, कोई ना कोई चिंता लगी रहती है। हमारी तबीयत ख़राब रहती है, फैमिली मेम्बर्स में किसी को कुछ प्रॉब्लम होता है, इसी वजह से हम आ, बहुत खुश होकर, बहुत पॉजिटिव रहकर खाना नहीं बना पाते हैं कई समय। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, जब भी हम खाना बनाएंगे, जब भी आप चाहे वो ब्रेकफास्ट बनाओ, चाय बनाओ या दोपहर का खाना या डिनर, कुछ भी हो, जब भी आप खाना बना रहे हो, इतना सिर्फ ध्यान रखना है कि उस खाना बनाने के समय आपको आ, कोई भी आपका प्रिय मंत्र चैंट कीजिए, चाहे वो माँ लक्ष्मी का मंत्र हो सकता है, माँ अन्नपूर्णा का मंत्र हो सकता है, ओम क्लीं कृष्णाय नमः का मंत्र, ओम नमः शिवाय मृत्युंजय महादेवाय नमः मंत्र, ओम नमः शिवाय का मंत्र, ओम शिव शक्ति का, मतलब आपको जो मंत्र सबसे फेवरेट है, आप जिस मंत्र के ऊपर पूरा विश्वास रखते हो, आप उसी मंत्र को चैंट करो जब तक ना आपका खाना बनाना कंप्लीट होता है। और साथ ही साथ आप अगर आपको मंत्र नहीं आता है तो आप एफर्मेशंस दे सकते हैं। जैसे आपके बच्चों के लिए आप चिंतित हो तो आप खाना बनाने के समय ऐसा एफर्मेशन दे सकते हैं कि इस खाने को, जो मैं खाना बना रही हूँ, प्रभु के दया पे या दया से या ईश्वर के दया से या माँ सरस्वती की दया से इस खाने को खाने खाने के बाद खाकर मेरे बच्चे बहुत एक्टिव, बहुत कंसंट्रेशन रहेगा उनमें, बहुत अच्छे से पढ़ाई करने करेंगे, बहुत कर रहे हैं। एक्चुअली हमें प्रेजेंट टेंस में एफर्मेशंस देना चाहिए। इस खाने को खाकर मेरे बच्चे बहुत खुश हैं, स्वस्थ हैं, वो बहुत अच्छे से मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं, वो अपने लक्ष्य को पूरा कर रहे हैं, ऐसा एफर्मेशंस दे सकते हैं। और इस इन एफर्मेशंस को बार बार देना है जब तक आप खाना बना रहे हो तब तक।
वैसे ही आप अपने हस्बैंड के लिए या वाइफ के लिए सक्सेस, करियर में सक्सेस के लिए या जॉब में प्रमोशन के लिए, जॉब में सक्सेस के लिए भी आप ऐसे एफर्मेशंस दे सकते हो। पर ध्यान रखना है वो पॉजिटिव वर्ड्स होने चाहिए, उसमें कोई भी नेगेटिव एफर्मेशंस नहीं हो, ना या नो या नॉट ऐसे वर्ड्स नहीं होने चाहिए और साथ ही साथ वो प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए एफर्मेशंस। ऐसे करने के कर करते हुए अगर आप खाना बनाओगे और वो खाना जब भी आपके फैमिली मेम्बर्स खाएंगे तो उनका स्वास्थ्य अच्छा रख सकते हैं आप ऐसे एफर्मेशंस या मंत्रास के माध्यम से। आ, उनकी विश पूरे, उनका जो भी विश है उनका विश पूरा कर सकते हैं, आप खुद का भी विश पूरा कर सकते हैं। सिर्फ आपको पॉजिटिव वे में हर दिन खाना बनाने के समय खुश रहकर एफर्मेशंस देना है या मंत्रास बोलना है। साथ ही साथ अगर आप रेकी फर्स्ट डिग्री का अट्यूनमेंट लेते हैं तो आप खुद, आपका खुद हेल्थ बहुत अच्छा रहेगा, आपका इमोशंस बहुत अच्छा रहेगा, आपके रिलेशनशिप अच्छे रहेंगे, आप स्पिरिचुअल हो जाएंगे, आपका फिनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छा हो जाएगा। I want to say each and every problems जो भी हमारे लाइफ में होते हैं, हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप खुद uh, कर सकते हैं अगर आप रेकी फर्स्ट डिग्री अटेनमेंट लें और रेगुलर प्रैक्टिस करें। आप अपने बच्चों को या अपने स्पाउस को या अपने मम्मी पापा को या कोई भी ब्लड रिलेटेड जो भी पर्सन है आपके लाइफ में, उन सभी को हेल्थ प्रॉब्लम के लिए या कोई भी फिनेंशियल प्रॉब्लम हो या इमोशनल प्रॉब्लम हो, आप उनको टच हीलिंग दे सकते हैं और उनको रिलीफ दे सकते हैं। और सेकेंड डिग्री रेकी अट्यूनमेंट लेने के बाद आप लाइफ किसी को भी कहीं से भी हीलिंग सेंड कर सकते हैं, पर कंडीशन एक ही है, आपको रेगुलर बेसिस में प्रैक्टिस करना है। एक बार रेकी सीख के अपने फैमिली को, फैमिली मेम्बर्स को अपने हाथों से अपने मन मुताबिक बहुत ही सुंदर लाइफ आप गिफ्ट कर सकते हो। तो खाना बनाने के समय ये टिप्स याद रखिए, इनको इम्प्लीमेंट कीजिए और करके फिर आपको जो रिज़ल्ट मिलेगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये एक दिन में नहीं होता है, आप कम से कम वन मंथ करके देखिए, उसके बाद आपके फैमिली में जो चेंज आएगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। और रेकी ज़रूर सीखिए, अपने लाइफ को खुशियों से भर दीजिए। नमस्ते।